नमस्ते जी सभी को, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज फिर मौसम ख़राब हो गया है। मैंने दूध ये बिलोया था, मतलब मलाई से घी बनाया था, तो मट्ठा बनाती हूँ तो मैं इस मशीन से ही बनाती हूँ। और इसे ना धोने के बाद फिर मैं धूप लगा के तब रखती हूँ अंदर। तो अभी मैं इसको उठाने आई हूँ क्योंकि बूंद आ गई है और मैंने इसको उठाया तो देखा इसमें चिट्टी चढ़ गई थी एक दो, क्योंकि घी पे चिट्टियाँ आ जाती है। वैसे तो मैंने गर्म पानी से इसको अच्छे से धोया है, लेकिन फिर भी। और सुखाती मैं इसलिए हूँ रई को भी और हंडिया को भी, क्योंकि ना अभी नमी का मौसम है। कई बार ऐसा होता है कि नमी जब ऐसे ही रख देते हैं हम बिना धोए तो उसमें स्मेल सी हो जाती है। और अब उन्हें अंदर रख के जिन्ने में मैं आ गई हूँ ऊपर कपड़े उतारने के लिए, और फटाफट उतार रही हूँ क्योंकि कोई कोई बूंद टपकने लगे हैं। तो ये कपड़े हाथ से धो के, और आज तो मशीन में भी नहीं सुखाए थे, ऐसे ही सुखा दिए थे। काफ़ी हवा चल रही थी और धूप काफ़ी तेज़ थी, लेकिन ये जो रेनी सीज़न होता है इसमें पता नहीं लगता कि कितनी सी देर में बारिश आ जाती है और कितनी सी देर में धूप आ जाती है। तो अब बस मैं फटाफट कपड़े उतारने ही आई हूँ जल्दी जल्दी से, क्योंकि मैं बाहर निकली थी तो देखा मौसम ख़राब है। मगर चलो फटाफट लेके आते हैं, वरना तो फिर धुले और बेधुले एक जैसे हो जाते हैं सब कपड़े। देखो मैं आपको दिखाती हूँ छत पे ये नीम का पेड़ कितना अच्छा हो रहा है। ये ऐसे ही जम गया था जैसे वर्मी कंपोस्ट डालते हैं ना पौधों में, तो उसमें कोई इसका बीज होगा नीम का, वो जम गया। देखो मौसम मैं आपको दिखा रही हूँ चारों तरफ से कैसे काला काला सा बादल हो रहा है। तो देखो बूंद आ गई है। अब मैं आ गई हूँ नीचे, जा रही हूँ और ये पहले रई रख दूँगी। आज बड़ा मुश्किल हो गया था खोलना, एक हाथ में फ़ोन, रई और कपड़े भी थे। तो अभी ये पायल कर रही है पढ़ाई, और कपड़े कल वाले भी अभी ऐसे ही रखे हैं, तय नहीं हुई है, इनकी तय करनी है और प्रेस करनी है अभी अभी। लेकिन मैंने नींबू लिए थे तो मैं इनका अचार बना देती हूँ पहले। ये मैंने रात को ही धो कर रख दिए थे, तो अभी मैं इनको काट लेती हूँ ऐसे चार फाँक में। और कुछ लोग साबुत का भी डाल देते हैं, मतलब ऐसे चार कट लगाते हैं, मतलब ऐसे ऐसे चकोर में कट ऐसे और कट लगा देते हैं, तो वैसे साबुत साबुत भी रख देते हैं मसाला भर के। लेकिन उसमें क्या होता है, पूरा नींबू कई बार ऐसा कोई ले लेता है, खाता नहीं, तो वो वेस्ट हो जाता है। और इस तरह डालते हैं तो एक फाँक लो और तो ठीक हो जाता है। तो इसलिए ये मैं इन्हें सबको काट के तैयार कर लूँगी। यार ये नींबू आप देख रहे हैं पतली स्किन के हैं। अचार के जो नींबू होते हैं ना, अगर वो पतली स्किन के होते हैं तो उनका अचार बहुत अच्छा बनता है। तो अभी मैं इनको सबको काट के तैयार कर लूँगी। और ये पायल ने मेरे पास ला कर रख दिए हैं नमक के डब्बे और मिर्च वगैरह। अभी मैं आपको दिखा रही हूँ, ये चार नींबू मैंने काट लिए हैं, इनका मैं जूस निकाल के इसमें डाल दूँगी बाद में। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्च, और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। इसमें मैं कुछ और मसाले नहीं डालूँगी, थोड़ी सी हल्दी डाल रही हूँ कलर के लिए। और ये सिंपल वाला नमक मैं इसमें डाल दूँगी चार से पाँच चम्मच। ये है मतलब ये एक किलो नींबू हैं, एक किलो में से चार पाँच मैंने बचा भी लिए हैं। ये काला नमक है।
काला नमक भी अचार में बहुत अच्छा रहता है। और अब इसे और कुछ नहीं डालना है हमें इसमें। देखो नमक में लौंग थी, ये डल गई थी, मैंने निकाल दी है। गरम मसाला भी डाल लेते हैं इसमें nimbu ke Achar में, लेकिन मैंने गरम मसाला नहीं डाला है क्योंकि गरम मसाला डालने से अचार का कलर ना डार्क कलर हो जाता है, मतलब ब्लैक ब्लैक सा ब्राउन सा हो जाता है, वो मुझे अच्छा नहीं लगता। मुझे अचार का कलर ना पीला सा और लाल लाल सा ये दिखता रहता है जब ट्रांसपेरेंट डब्बे में से, जब सुंदर लगता है। और मैं इसमें चीनी भी नहीं डालूंगी, इसको मैं दो जगह थोड़ा थोड़ा रखूँगी। अगर मीठा बनाना है तो मैं उसमें अलग से चीनी मिला दूँगी, तो जिसे मीठा खाना होगा फिर मीठा खा लेगा। मुझे वैसे ये नमकीन ही पसंद है। देखो ये अच्छे से मिक्स हो गया, अब मैं इसे डब्बों में भर लूँगी। और अगर आपको चीनी डालनी है ना तो जब आप इसे डब्बों में भर के रख रहे हैं और धूप दिखा दें, धूप में रखने से जल्दी तैयार हो जाता है अचार। और फिर इसमें चार से पाँच दिन के बाद जब नींबू अच्छे से रस छोड़ देंगे तो आप इसमें चीनी मिला सकते हैं। मतलब नीम एक किलो नींबू है तो एक छोटी कटोरी चीनी डाल दीजिए। और अगर आपको ऐसे बनाना, जैसे मैं छोटे वाले डब्बे में चीनी डाल लूँगी, तीन चार दिन बाद इसमें मैं चार चम्मच, चार या पाँच चम्मच चीनी डाल दूँगी तो ये मीठा अचार बन जाएगा। और ये ऐसे मैं इस इनको स्क्वीज करके इनका ये रस निकाल लेती हूँ। और ये सब मैं, और ये छिलके भी मैं इसी में दबा दूँगी, क्योंकि जब इसमें रस अच्छे से मिक्स हो जाएगा मसाले तो ये छिलके भी गल जाएंगे, ये भी अचार ही बन जाएगी। क्योंकि कितना भी आप इसको कर लो काफ़ी रस बच जाता है छिलकों में, तो ये छिलकों से भी अचार बनता है नींबू का। तो इसलिए ये देखो अचार बनकर तैयार हो गया है और देखने में कितना सुंदर लग रहा है। नीचे आप देख रहे होंगे इसमें रस दिख रहा है और नींबू थोड़े दिन में अच्छे से रस छोड़ देंगे। और इसे आप कंटिन्यू धूप में रख सकते हैं, मतलब दिन में धूप में रख दें, रात को उठा लें, या कहीं ऐसी जगह रख दें जहाँ आपको उठाना ना पड़े, धूप आती हो चार पाँच घंटे की छावे में, मतलब बारिश नहीं लगनी चाहिए। कई बार ऐसा अंदर पानी चल जाता है तो उससे ख़राब होने का डर रहता है। ये मैंने बना लिया है और ये बहुत दिन चलेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा अब अचार खाए नहीं जाते हैं। बच्चे पहले ले जाते थे लंच में सब अचार, अब कोई नहीं ले जाता, बहुत कम हो गए हैं अचार वगैरह खाने, क्योंकि सब्जी इतनी मसालेदार सब टेस्टी वगैरह बनती है तो इसलिए अचार की अब कमी ज़रूरत पड़ती है। लेकिन बना के तो रखना पड़ता ही है घर में, मिर्च का, नींबू का, आम का। और जब पापा थे ना तब हमारे घर में हमेशा अदरक का अचार रहता था, पापा को बहुत पसंद था अदरक का अचार, बच्चे तो खाते नहीं हैं। अब अचार डालने के बाद शाम का समय हो गया था तो मैं कर रही हूँ शाम की पूजा। और इसके बाद फिर मतलब रसोई में तो मैंने तैयारी कर दी थी खाने की, अब मैं करूँगी exercise अपनी। ये मैं अपनी exercise कर रही हूँ, ये थोड़ी सी कवर करी है, ज़्यादा तो कवर नहीं कर रखी है। और ना ही मतलब ये कि कौन सी किसके लिए, आप बस मुझे जो अच्छा लगता है, या मैं वैसे तो मैं अपने।
इससे आपका Thai fat बहुत जल्दी जाता है और belly fat भी, इन exercise से जो मैं अभी कर रही हूँ। और ये मैं रेगुलर बेसिस पे करती हूँ, बस आज सोचा थोड़ा सा चलो वीडियो में कैच कर लेते हैं। वैसे मैं करती रेगुलर हूँ, सुबह कर लेती हूँ तो कई बार शाम की छुट्टी हो जाती है, लेकिन जिस दिन सुबह की छुट्टी हो जाती है उस दिन शाम को कंपलसरी करती हूँ, एक भी दिन मिस नहीं करती हूँ, पूरी कोशिश करती हूँ कि करूँ। ये चेयर पोज है, चेयर पोज।
exercise हो गई है कंप्लीट और आवाज़ से लग रहा होगा थकान भरी आवाज़ है इस समय मेरी। डेढ़ घंटा हो गया है, सात बजे शुरू करी थी पूजा करने के तुरंत बाद बैठ गई थी exercise करने और चेंज करने के बाद, और अभी तक कर ही रही हूँ, मतलब अभी यहीं पे हूँ, उठी नहीं हूँ, जहाँ exercise कर रही थी वहीं रिलैक्स कर रही हूँ अभी। अब पूरे कपड़े बिल्कुल पसीनों में हो रखे हैं। अभी थोड़ी देर बैठ कर रिलैक्स करूँगी यहीं पे, पानी पीऊँगी और उसके फिर आधा घंटा बाद खाना खाऊँगी, थोड़ा सा जो भी सलाद या जो भी खाना है। थोड़ा बहुत कुछ काम होगा तो वो करूँगी। चलिए मिलते हैं फिर।
ये है जी मेरा डिनर। आधा खीरा काट लिया है मैंने, एक टमाटर, ये तहरी बनी है या पुलाव कह सकते हैं, मटर डाल के, आलू नहीं डाले हैं, बस टमाटर और मटर डाल रखे हैं, हल्दी भी नहीं डाली है। और ये है एक गिलास मट्ठा। मट्ठा मुझे ज़रूर चाहिए खाने के साथ, या दही मट्ठा कुछ भी मतलब, और चावल हो तो उनके साथ तो स्पेशली। और मैं थोड़े से चावल खाऊंगी, मेरा मन कर रहा है। आ जाइए आप भी खा लीजिए।
और अगर वीडियो में कुछ भी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और मेरे channel को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लें। कल फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते और बाय बाय।